Hey everyone, welcome back to my YouTube channel Glamm Secrets और मैं हूं आरती शर्मा। फ्रेंड्स, आज की वीडियो आप लोगों के लिए इतनी इंपॉर्टेंट होने वाली है ना कि अगर आपने ये मिस कर दिया तो आपको Saree draping करने में बहुत प्रॉब्लम आने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि साड़ी में सेफ्टी पिन कैसे लगाते हैं, प्लस साड़ी की प्लीट्स बनाते टाइम पे क्या ध्यान रखना चाहिए। तो यहाँ देखिए, मैंने साड़ी का पल्ला अपने कंधे पे रख लिया है, शोल्डर पे, और अब साड़ी की जो पल्ले की लेंथ है वो घुटनों से थोड़ी नीचे होनी चाहिए, जो मैंने आपको दिखा दिया। अब ताकि प्लीट्स बनाते टाइम पर गिरे ना, तो मैंने साइड का साइड में साड़ी का जो फैब्रिक है वो टक कर दिया है। अब मैं एक बात बताऊं, अगर आप प्लीट्स बनाते हो ना तो कभी भी मतलब फ्रंट साइड से ना बनाएं, बैक साइड से बनाएं। और एक जो कैंची होती है ना, सीजर, उसकी तरह अपने फिंगर्स को बना लें। जो पॉइंट फिंगर होती है और मिडिल फिंगर को फ्रंट में रखें और थंब को और रिंग फिंगर को एक साथ कर लें। ये देखिए, आपको समझ आ रहा होगा, मैंने आपको एकदम क्लियर तरीके से समझाने की कोशिश की। I think आप लोगों को क्लियर हो ही रहा होगा। तो यहाँ देखिए, सबसे पहली बात, मैंने यहाँ पर जो प्लीट्स हैं वो बहुत छोटी छोटी बनाई है। पता है क्यों? वो इसीलिए क्योंकि जब हम प्लीट्स को एंड में जब अरेंज करते हैं ना, वो अपने आप ही चौड़ी हो जाती है। I don't know ऐसा क्यों होता है, बट हो जाता है और बहुत प्रॉब्लम आती है। अब यहाँ पर जो प्लीट्स हैं वो प्रॉपर बन गई हैं, आपको आगे पीछे वाली प्रॉब्लम नहीं हो रही है ना। ये वन टाइम में एकदम सेट हो गई है ना। बिल्कुल ये तरीका बेस्ट होता है कि आप छोटी प्लीट बनाएं ताकि आपकी जो प्लीट्स है वो अच्छे से अरेंज हो जाए। अब वन बाय वन जितनी भी प्लीट्स है ना उनको अरेंज करना शुरू कर दें आप। मैं यहाँ पे बॉर्डर टू बॉर्डर लेने की कोशिश कर रही हूँ। सो येस, यहाँ पर जो भी मेरी प्लीट्स बन के तैयार हुई ना उनको फटाफट से मैं तैयार कर रही हूँ। ये चीज़ें अगर आप ध्यान रखते हो ना तो आपको कभी भी प्लीट्स बनाते टाइम पे प्रॉब्लम नहीं आएगी और आपको जो अरेंज करने में प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आपको हमेशा ध्यान रखना है, ये टिप्स एक्चुअली आपको हमेशा ध्यान रखना है। तो लीजिए, यहाँ पर से जो प्लीट्स हैं वो अरेंज हो चुकी हैं, हो चुकी हैं ना। तो अब हम इनको अपने शोल्डर पे रखने से पहले हम प्लीट्स को वन बाय वन अरेंज करना शुरू कर रहे हैं, मतलब ताकि अच्छे से सेट हो जाए। सेफ्टी पिन लगानी है तो भैया बहुत प्रॉब्लम होती है, होती है ना। कभी कभी तो हमें खुद को सेफ्टी पिन चुभ जाती है। बिगनर्स की तो पूछो मत, हालत ख़राब हो जाती है, क्योंकि मैं भी एक टाइम पे बिगनर ही थी और मुझे पता है कि कितनी प्रॉब्लम होती थी यार सेफ्टी पिन को लगाने में। तो ये तरीका अगर आपने तैयार अपना आपने सीख लिया ना तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो देखिए, इसके लिए आपको लेनी है ये सेफ्टी पिन। एक सेफ्टी पिन ले लें और जो आपने प्लीट्स बनाई है ना, ठीक है, उसमें लगा लें सेफ्टी पिन को इस तरीके से। यहाँ पर मैं अभी ब्लाउज़ के साथ सेफ्टी पिन नहीं लगा रही हूँ, मैंने आ, जो ये प्लीट्स बनाई हैं सिर्फ उनमें सेफ्टी पिन लगा ली है। ऐसा क्यों किया है? क्योंकि जब मैं ब्लाउज़ के साथ पल्ले को सेट करने जाऊँ ना तो मेरा जो ब्लाउज़ है वो पिन के साथ सिक्योर करने के टाइम पर पल्ला मेरा ख़राब ना हो जाए, ठीक है ना। तो ऐसे सेफ्टी पिन पहले लगा लेंगे ना तो आपका प्लीट्स ख़राब नहीं होगा और आपको कितनी भी देर लगे ब्लाउज़ में सेफ्टी पिन लगाने में आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब मैं ना थोड़ा आपको क्लोज़ करके दिखा दूँ तो आपको आप ताकि आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएँ। आप देख रहे हैं ना मैंने यहाँ पे सेफ्टी पिन लगा रखी है, ये बिल्कुल ऐसे ही रहने वाली है। अब मैं आपको जो टिप्स बताने वाली हूँ ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस, तो इनको अच्छे से सुन लेना एंड प्लीज़ देख लेना केयरफुली, स्किप मत कर देना नहीं तो बाद में प्रॉब्लम आ जाएगी यार। अब यहाँ पर देखिए, अब मैं मैंने जो ब्लाउज़ पहना है इसमें बीच में एक सिलाई है, राइट। तो मेरे को क्या करना है, फ्रंट में नहीं बैक की तरफ लगाना है, ठीक है ना। मेरा जो डोरी है ना उससे थोड़ा सा ऊपर, बट कई बार होता है ना हम डोरी भी नहीं लगाते हैं, है ना, ब्लाउज़ में, तो उस टाइम पे क्या करें, आपको जो सिलाई होती है ना उसे थोड़ा सा पीछे लेना होता है और फिर उसके बाद आपको सेफ्टी पिन लगानी है। तो मैं यहाँ पर आपको दिखाना चाहूँगी कि मैंने इस तरीके से इसे ले लिया है। देन उसके बाद हमें यार थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगी, क्लियरली बताना चाहूँगी कि आपको ना सेफ्टी पिन जब भी लेनी वो शार्प होनी चाहिए, ठीक है। अब हमें लेना है सेफ्टी पिन को इस तरीके से, सॉरी मेरा हाथ दिखाई दे रहा है, I am really very sorry. मैंने इस तरीके से जो ब्लाउज़ था ना उसको थोड़ा सा ट्विस्ट किया पीछे की तरफ से और अंदर से सेफ्टी पिन को इंसर्ट किया है ऊपर की तरफ से, आपको दिखाई दे रहा है इस तरीके से मैंने ऐसे ट्विस्ट किया, सेफ्टी पिन को अंदर से बाहर की तरफ इंसर्ट किया, फिर दोबारा ट्विस्ट करेंगे और फिर इस तरीके से दो, दोनों थंब को आपको प्रॉपर तरीके से यूज़ करना है और फिर बाहर की तरफ ले जाना है और ऐसे आपको कर देना है सेफ्टी पिन को अंदर की तरफ। आपका प्रॉपर सेफ्टी पिन लग जाएगा। I know कि इस वीडियो में बहुत बार मैंने सेफ्टी पिन बोल दिया है, लेकिन यार ये वीडियो ही इस चीज़ के ऊपर है कि आपको प्रॉपर तरीके से सेफ्टी पिन कैसे लगानी है, राइट। अब मैंने जो एक्स्ट्रा लगा रखा था सेफ्टी पिन, फिर से सेफ्टी पिन वो हटा लेंगे एंड फिर सेफ जब ये प्रॉपर सिक्योर हो जाएगा फिर वन बाय वन फ्रंट की तरफ से हमें सिक्योर करना है, एकदम क्लीन मतलब दिखाना है ना, प्लीट्स हमारा प्रॉपर दिखाई दे। इसके लिए हम वन बाय वन सारी प्लीट्स को अरेंज करना शुरू कर देंगे जैसा कि मैं कर रही हूँ। एंड फिर उसके बाद ये मेरी टन अरेंज हो चुकी है सारी की सारी प्लीट्स, है ना, हो गई ना अच्छे से अरेंज। एंड फिर उसके बाद हमें क्या करना है, लास्ट वाला बॉर्डर ये ध्यान रखना है भाई, आपको बिल्कुल सिंपल नहीं रखना है, आपको अच्छा मतलब लुक दिखाना है ना, तो आपको ना ऊपर की तरफ, बीच में नहीं यार, आपको ऊपर की तरफ इस तरीके से फैब्रिक को ट्विस्ट कर लेना है। आपको आई थिंक क्लियर हो गया होगा, अगर नहीं होना यार कमेंट कर देना प्लीज़। तो इस तरीके से आपको ट्विस्ट करना है और फिर ऊपर की प्लीट से अंदर की प्लीट्स को छुपा लेना। दैट्स इट, बस हो गया काम, और कुछ नहीं करना। अगर आपकी साड़ी हल्की है यानी ट्रांसपेरेंट टाइप की है तो आपको बॉर्डर हटा के, फर्स्ट बॉर्डर हटा के सेफ्टी पिन नहीं लगाने। बट अगर आपकी साड़ी ऐसी है जिसमें सेफ्टी पिन आर पार नहीं दिखाई देने वाली है तो आपको ना फर्स्ट बॉर्डर हटा लेना है, देन उसके बाद सेफ्टी पिन लगा लेना है। तो इससे क्या आ, मतलब इससे क्या होने वाला है कि आपका आ, जो सेफ्टी पिन है वो इजीली लग भी जाएगा और आपको चुभेगा भी नहीं और आप आराम से लगा लोगे ना। तो ये एक बहुत अच्छा तरीका है एंड फ्रंट से पता भी नहीं चलता कि आपने सेफ्टी पिन कहाँ लगाई है। ओके, तो आई थिंक आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। तो यहाँ पे मैंने आपको सेफ्टी पिन क्लियरली बता दिया कैसे लगाना है, प्लीट्स कैसे लगाना है ये भी बता दिया। अब बात, बात आती है कि ये जो प्लेट्स हमारी उबड़ खाबड़ हो गई हैं इनको भी तो ठीक करना पड़ेगा ना यार। तो इन्हें हम दोबारा से वन बाय वन सारी प्लेट्स को अरेंज करेंगे एंड देन उसके बाद फाइनल लुक ये आने वाला है। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी वीडियो। आई होप क्या बिल्कुल पसंद आने वाली ये वीडियो है, बहुत काम की ये वीडियो है। तो इस वीडियो को सेव कर लेना और अपनी फ्रेंड्स के साथ, अपनी मम्मी बहन के साथ शेयर कर देना, ज़रूर कर देना, उनकी भी हेल्प हो जाएगी। फाइनल लुक बहुत अच्छा आया है, आई होप आप लोगों को भी पसंद आया होगा। एंड अब मैं आपको ना फुल लुक भी दिखा दूंगी, लेकिन एक बात बोलूं, इसका ना सेकंड पार्ट भी आएगा जिसमें मैं आपको कमर की प्लेट्स अरेंज करना बताने वाली हूँ। तो वीडियो मतलब सेकंड वाली वीडियो भी ज़रूर देख लेना, सेकंड पार्ट को, आपकी बहुत हेल्प होगी। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो यूज़फुल लगी होगी, और वीडियो यूज़फुल लगी है तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। एंड देखिए कमर की प्लेट्स जब ऐसे बनानी हो ना तो इसका सेकंड पार्ट तो देखना बनता है। और अभी तक के लिए इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.